जोहार, नमस्कार, प्रणाम, स्वागत है हमारे simdega samachar के YouTube channel में। चलिए दिन की छोटी बड़ी तमाम खबर एक साथ शुरू करते हैं फटाफट अंदाज में। चैनल में जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आने वाले नोटिफिकेशन पाएं आप अपने मोबाइल पर। सिमडेगा जिले भर में वैक्सीनेशन का कार्य सभी सेंटरों में बंद हो गया है। इधर केवल सिमडेगा सदर अस्पताल में वैक्सीनेशन का काम चला, जहां पर महज 133 लोगों को वैक्सीन दी गई। इसके अलावा जब वैक्सीन खत्म हो गई तो कई लोगों को वापस लौटना पड़ा। आपको बता दें, जिला में लगभग 2500 से लेकर 3000 तक के बीच में डेली वैक्सीनेशन का काम चल रहा था, लेकिन वैक्सीन नहीं होने के कारण सभी वैक्सीनेशन सेंटर पे ताला लटक गया है। इधर सिविल सर्जन का कहना है कि जैसे ही आवंटन प्राप्त होती है सुचारू रूप से वैक्सीनेशन का कार्य प्रारंभ हो जाएगा। सिमडेगा जिला कांग्रेस कमेटी की ओर से सिमडेगा के परिसदन भवन में राष्ट्रव्यापी चलाए जा रहे आउटरीच कार्यक्रम के तहत प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया। उक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस में आउटरीच के जिला प्रभारी सन्नी टोप्पो मौजूद रहे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस का उद्देश्य है कि ग्रामीण क्षेत्र के हर ग्रामीण मजदूर तबके के लोगों के बीच में जाकर कोरोना काल में हुए प्रभावित मौत सहित सभी चीज़ों की जानकारी एकत्र करते हुए प्रदेश भेजना है। इसके बाद उसे केंद्र भेजा जाएगा ताकि लोगों को आर्थिक रूप से सहायता प्रदान किया जा सके। सिमडेगा में झारखंड सरकार द्वारा जारी किए गए दिशा निर्देश के अनुरूप बाजार खुल तो गए हैं, लेकिन लोगों की लापरवाही लगातार बढ़ते हुए दिखाई दे रही है। लोग बिना मास्क के बाजार में घूमते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ ही जो बेचने आए हैं उनके चेहरे पर भी मास्क नहीं दिखाई दे रहा है, जिससे कि आने वाले दिनों में कोरोना का प्रसार बढ़ सकता है। वहीं वैज्ञानिकों का मानना है कि कोरोना का तीसरी लहर भी आ सकती है, लेकिन सिमडेगा साप्ताहिक बाजार में जिस प्रकार लोग नियम उल्लंघन कर रहे हैं, इससे लगता है कि सामने से लोग कोरोना को दावत दे रहे हैं। इधर सिमडेगा स्वास्थ्य विभाग के द्वारा कोरोना के तीसरी लहर के संभावित खतरे को देखते हुए जगह जगह पर कोरोना जांच शिविर का आयोजन किया, जिसमें सिमडेगा के हृदय स्थली महावीर चौक के समीप आयोजित जांच में 400 लोगों का लक्ष्य लिया गया था, जहां पर 320 लोगों का सैंपल लिया गया। साथ ही बताया गया इन सभी का लैब के माध्यम से रिपोर्ट के बाद रिपोर्ट दी जाएगी। मौके पर स्वास्थ्य विभाग के सभी कर्मी मौजूद रहे। बोलबा के ग्रामीणों ने हस्ताक्षर युक्त आवेदन सिमडेगा उपायुक्त को सौंपा है। उक्त आवेदन में ग्रामीणों ने लिखा है कि कुरडेग वन क्षेत्र के फॉरेस्टर की मिली भगत के कारण अवैध ट्रैक्टर में पत्थर लदे गाड़ी को छोड़ दिया गया। साथ ही बताया गया कि इससे पहले जब भी पकड़ाता था तो एफआईआर दर्ज होती थी, लेकिन मामले की जांच कहने के नाम पर खानापूर्ति कर उसे छोड़ दिया गया है। ग्रामीणों ने उपायुक्त से मांग की है कि इस पर निष्पक्ष जांच करते हुए दोषियों के ऊपर कार्रवाई की जाए ताकि इस प्रकार की घटना दोबारा ना हो। उपायुक्त सुशांत गौरव के द्वारा अपने आवासीय कार्यालय में कार्यक्रम आयोजित करते हुए अपने आदेशपाल नरेश कुमार एवं करमदयाल की सेवानिवृत्त होने पर उन्हें शुभकामना देते हुए विदाई दी। आपको बता दें, नरेश कुमार डीसी के आदेशपाल थे और उनका सेवानिवृत्त होने पर कार्यक्रम आयोजित करते हुए विदाई दी। स्टेट बैंक इंडिया के द्वारा 66वां स्थापना दिवस मनाया गया। इस मौके पर टोक्यो ओलंपिक में चयनित सिमडेगा की बड़की छापर निवासी सलीमा टेटे के घर पहुंचकर एसबीआई लेडीज क्लब की ओर से सादे कार्यक्रम के बीच में सलीमा के माता पिता को साल ओढ़ाकर सम्मानित किया। सम्मानित करने के साथ ही उन्हें 1 लाख रुपए का चेक प्रदान किया और कहा कि बड़े गर्व की बात है कि भारत के प्रतिनिधित्व सिमडेगा की बेटी करेगी और पूरे राज्य को इस पर गर्व महसूस हो रहा है। इस मौके पर उन्होंने कहा कि यह चेक आर्थिक परिवार मदद मिलेगी इसलिए दिया जा रहा है। मौके पर महिला क्लब की सदस्य मौजूद रहीं। सिमडेगा ब्लड बैंक में डॉक्टर्स डे के मौके पर रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जहां पर सर्वप्रथम ब्लड बैंक के प्रभारी डॉक्टर सुहेल अंसारी के द्वारा रक्तदान किया गया, जिसके बाद कुल अन्य 5 लोगों ने भी यहां पर रक्तदान की। मौके पर उन्होंने बताया कि डॉक्टरों की सेवा सच्ची सेवा होती है और इस पृथ्वी के भगवान के रूप में डॉक्टरों को देखी जाती है और उसे याद के रूप में सिमडेगा ब्लड बैंक में डॉक्टर्स डे के रूप में मनाया गया, जिसमें सभी लोगों की भूमिका रही। सिमडेगा उपायुक्त सुशांत गौरव कोलेबिरा प्रखंड क्षेत्र का दौरा किया। इस दौरान विभिन्न योजनाओं से संचालित कार्यों के बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी ली। इस दौरान लचड़ागढ़ में बन रहे कार्य में शिथिलता को देखते हुए उपायुक्त ने नाराजगी व्यक्त करते हुए प्रखंड विकास पदाधिकारी एवं अंचल अधिकारी को जल्द से जल्द कार्यों को सुचारू रूप से पूर्ण करने का निर्देश दिया ताकि सही समय से लोगों को लाभ दिया जा सके। इसके अलावा उपायुक्त के द्वारा लचड़ागढ़ में चल रहे बिरसा हरित ग्राम योजना के तहत पौधा रोपो पानी रोको अभियान की शुरुआत की, जहां पर स्वयं उपायुक्त के द्वारा वृक्ष लगाते हुए वहां पर अभियान की शुरुआत की और कहा कि जीवन में हमेशा लोगों को वृक्ष लगाने की आवश्यकता है, जिससे कि प्रकृति का संतुलन बना रहता है। साथ ही वृक्षारोपण से हमें अधिक से अधिक मुनाफा भी प्राप्त होती है। मौके पर बीडीओ, सीओ, डीडीसी सहित कई लोग उपस्थित रहे। सिमडेगा में लंबे समय के बाद राज्य परिवहन आयुक्त के निर्देश पर बसों का परिचालन शुरू हो गया है, जहां पर सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों का पालन किया जा रहा है। बसों का परिचालन हो गया है, जहां पर 50% की संख्या में यात्रियों को ले जाया जा रहा है और पहली बार लंबे समय के बाद बसों का परिचालन खुला रहा तो यात्रियों की संख्या में कमी देखी गई। इसके अलावा सभी प्रकार के नियमों को भी पालन किया जा रहा है ताकि कोरोना के महामारी से बचा जा सके और लोगों को सुरक्षित रखा जा सके। फिलहाल अब प्रत्येक दिन बसों का परिचालन जारी रहेगा। इस मामले में सिमडेगा डीटीओ विजय सिंह बिरवा ने बताया कि राज्य के परिवहन आयुक्त किरण कुमार पासी के द्वारा आई दिशा निर्देश के अनुसार बसों में चढ़ने से पूर्व चेहरे पर मास्क, सामाजिक दूरी का अनुपालन जरूर करना है। साथ ही ड्राइवर फेस शील्ड के साथ रहेंगे एवं बस में सैनिटाइजर की व्यवस्था होगी ताकि हर यात्रा के बाद सीट को सैनिटाइजेशन किया जा सके। उन्होंने कहा नियम उल्लंघन करने वाले बसों पर जब्त करते हुए उनके ऊपर कार्रवाई भी की जा सकती है। डॉक्टर्स डे के मौके पर सिमडेगा सिविल सर्जन कार्यालय में हेल्थ मैप की ओर से डॉक्टर्स डे मनाया गया। इस मौके पर सभी डॉक्टरों की मौजूदगी में केक काटते हुए इस दिन को मनाया गया। मौके पर civil surgeon doctor PK Sinha ने कहा कि डॉक्टरों के लिए यह दिन खास होता है, क्योंकि हमेशा से लोगों के मानव सेवा करने वाले डॉक्टरों के लिए इस दिन को खास बनाया गया है, जिस पर हेल्थ मैप के द्वारा यह कार्यक्रम आयोजित की गई। सिमडेगा के ठेठईटांगर में कोरोना जांच शिविर का आयोजन करते हुए काफ़ी संख्या में लोगों की जांच की गई, जहां पर मुख्य रूप से प्रखंड विकास पदाधिकारी मनोज कुमार, अंचल अधिकारी समीर कश्यप एवं थाना प्रभारी कुमार इंद्रेश मौजूद रहकर आने जाने वाले राहगीरों को रोकते हुए कोरोना का जांच सैंपल लिया। मौके पर उन्होंने बताया कि कोरोना से बचने के लिए यह कदम उठाया गया है ताकि कोई भी संक्रमित हो तो उसे आसानी से पहचान किया जा सके। इसके अलावा बोलबा में भी कोरोना जांच शिविर का आयोजन किया गया, जहां पर आने जाने वाले राहगीरों को रोकते हुए जांच शिविर की गई। मौके पर वहां पर भी 200 लोगों का टारगेट लेकर किया गया था, जहां पर टारगेट को पूर्ण करते हुए सभी लोगों की जांच की गई। बताया गया कि RT-PCR, Truenat तथा अन्य जगहों के लिए भी सैंपल ली गई है ताकि अधिक से अधिक सैंपल का पता लगा जा सके। सिमडेगा जिला आजसू पार्टी की ओर से ठाकुरटोली स्थित ड्रीम पैलेस में बैठक आयोजित करते हुए छात्र मोर्चा के जिला अध्यक्ष का चयन किया गया, जिस पर छात्र मोर्चा के रूप में दिगंबर ठाकुर का चयन किया गया, तो वहीं ठेठई टांगर प्रखंड अध्यक्ष का भी चयन किया गया। साथ ही उन्होंने चयन करते हुए कहा कि पार्टी के नीति सिद्धांत से अवगत कराते हुए आजसू पार्टी को अधिक से अधिक मजबूती प्रदान कराएं ताकि आने वाले दिनों में आजसू पार्टी मजबूत हो सके। मौके पर पार्टी के पदाधिकारी, महिला मोर्चा के जिला अध्यक्ष मौजूद रहे। सिमडेगा सिविल सर्जन के कार्यालय में झारखंड मुक्ति मोर्चा के जिला सचिव सफीक खान पहुंचकर सिविल सर्जन को बुके देते हुए डॉक्टर्स डे की शुभकामनाएं दी। साथ ही उन्होंने कहा कि यह दिन बेहद खास है, क्योंकि इस कोरोना काल में डॉक्टरों की जो भूमिका है वो किसी से छुपा नहीं है और डॉक्टरों ने इस पृथ्वी के भगवान के रूप में कार्य करते हुए इस कोरोना महामारी से निकलने में हम सभी की मदद की है, इसलिए हमें उन्हें दिल से याद करनी चाहिए। सिमडेगा SDO Mahendra Kumar के द्वारा ठेठईटांगर के पंडरीपानी के समीप बन रहे पुलिया का निरीक्षण किया। इस दौरान कार्य में शिथिलता देख नाराजगी व्यक्त की और कहा जल्द से जल्द कार्यों को पूर्ण करें तथा रात दिन काम कर इसे कार्य को खत्म करें। इसके अलावा डायवर्सन को कालीकरण करने का निर्देश दिया ताकि बारिश में दिक्कत ना हो। गौरतलब हो इससे पहले डायवर्सन टूटने से आवागमन प्रभावित हुआ था और लोगों को परेशानी हो रही थी। सिमडेगा नगर परिषद की ओर से प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत लगातार गृह प्रवेश करवाने का काम किया जा रहा है ताकि लोगों को लाभ दिया जा सके। साथ ही बताया गया कि प्रधानमंत्री आवास का आवंटन युद्ध स्तर पर चल रहा है और लोगों को पक्के मकान मुहैया कराने के लिए नगर विकास की ओर से यह काम किए जा रहे हैं ताकि लोगों को इसका लाभ दिया जा सके। इस कार्य के लिए मैनेजर प्रफुल्ल बोदरा सहित कई अन्य पदाधिकारी लगातार कार्य पर जुटे हुए हैं ताकि लोगों को लाभ दिया जा सके। सिमडेगा जिला में कोरोना के मामले तेजी से घट रहे हैं। जिला में लगातार मरीजों की संख्या में भी कमी आ रही है। इधर गुरुवार को 5 मरीज सामने आए हैं। इसके अलावा 10 लोग ठीक भी हो गए। इसी के साथ धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। उम्मीद करते हैं आज का खबर पसंद आए।